नमस्कार, News18 इंडिया के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप मुझे देख रहे हैं। मैं हूं आपके साथ मोनिका ठाकुर। आज 1 मार्च है। आज ऐसे कौन-कौन से बदलाव हैं, कौन-कौन से नियम हैं जो बदलने वाले हैं और जिनका सीधा असर या सीधा सरोकार आपसे है, आपकी जेब पर इसका कैसे असर हो सकता है, हम आपको जल्दी से बता देते हैं कौन से वो बड़े बदलाव हैं जिनका असर आप पर होगा। सबसे पहले सबसे बड़ा बदलाव फास्टैग की केवाईसी अगर आपने अपडेट नहीं की है, क्योंकि एनएचएआई यानी कि national highway authority of India की तरफ से 29 फरवरी तक आपको फास्टैग की केवाईसी को अपडेट करना था। अगर आपने उनकी वेबसाइट पर जाकर यानी कि एनएचएआई की वेबसाइट पर जाकर ऐसा नहीं किया है तो आपका फास्टैग डीएक्टिवेट हो सकता है या उसे ब्लैकलिस्ट किया जा सकता है। दूसरा बड़ा बदलाव ये देखा गया है कि क्योंकि आपको पता ही है कि हर महीने की पहली तारीख को एलपीजी, सीएनजी, पीएनजी के जो दाम है वो ऑयल कंपनीज तय करती हैं। हालांकि अभी तक ऐसी कोई खबर नहीं है कि डोमेस्टिक सिलेंडर्स के दाम बढ़ेंगे या कमर्शियल सिलेंडर्स के बढ़ेंगे, और पिछले दिनों हमने देखा भी है कि एलपीजी के जो दाम हैं उनमें हमने कोई बदलाव देखा नहीं है। ऐसे में आज पहली तारीख है, थोड़ी राहत शायद ग्राहकों को मिल सकती है। तीसरा बड़ा बदलाव जो हमने देखा है वो है जीएसटी के नियमों में कुछ बदलाव ऐसे देखे गए हैं जो 1 मार्च यानी कि आज से ही लागू होंगे। 5 करोड़ से ज़्यादा का जो बिजनेस करते हैं, जो कारोबारी हैं, इनके लिए ये महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन है। ये जानकारी इसीलिए ज़रूरी है क्योंकि अगर 5 करोड़ से ज़्यादा का आप बिजनेस करते हैं तो ई चालान के बिना आप ई वे बिल जो है उसे जनरेट नहीं कर पाएंगे, यानी कि ई चालान बेहद ज़रूरी है। 5 करोड़ से ज़्यादा का जो बिजनेस कारोबारी करते हैं, कारोबारी क्षेत्र में जो निवेश भी करते हैं या 5 करोड़ से ज़्यादा का कारोबार करते हैं, तो ई वे बिल जनरेट करने के लिए आपको ई चालान बेहद ज़रूरी होगा। इसके अलावा सोशल प्लेटफॉर्म यानी कि सोशल मीडिया में भी कुछ बदलाव सरकार की तरफ से, जिनकी चेंजेस या यूं कहें हम नियमों में जो बदलाव किया गया है वो आज 1 तारीख से ही लागू हो जाएंगे। आप अक्सर फेसबुक पर, एक्स पर, ट्विटर पर बहुत सारी चीज़ें पोस्ट करते हैं, लेकिन अब इसकी मॉनिटरिंग करने के लिए अगर आप कुछ भी फेसबुक, ट्विटर या किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म, इंस्टाग्राम पर विदाउट फैक्ट्स कुछ भी पोस्ट करते हैं तो आप पर कार्रवाई होगी, और कार्रवाई ऐसी होगी कि आपको जुर्माना भरना पड़ सकता है। और सरकार की तरफ से इन नियमों में बदलाव इसीलिए किया गया है ताकि जो सोशल मीडिया है, जो सोशल प्लेटफॉर्म है, क्योंकि अमूमन जो लोग हैं आजकल हमने देखा है कि मोबाइल फ़ोन से ही न्यूज़ भी पढ़ते हैं, वीडियोज़ भी देखते हैं, सुरक्षित रखने के लिए, मॉनिटरिंग करने के लिए सरकार की तरफ से इस नियम में बदलाव किया गया है। यानी कि आपको फैक्ट चेक, चेक जो है वो करना पड़ेगा जो भी आप इंफॉर्मेशन सोशल मीडिया के ज़रिए दूसरों तक पहुंचाएंगे। इसके अलावा इस महीने की हम बात करें, मार्च में 14 बैंक हॉलीडेज़ आ रहे हैं।
संडेज़ को और सेकेंड सैटरडेज़ को अगर हम काउंट भी ना करें तो एट बैंक हॉलीडेज़ हैं जो पूरे एक महीने में आने वाले हैं। यानी कि अगर आपको बैंक से रिलेटेड कोई भी काम करना है तो आप जल्दी से कर लें, क्योंकि चौदह दिन ऐसे हैं जब बैंक हॉलीडेज़ मार्च में रहने वाले हैं। इसके अलावा कुछ और नियमों में भी बदलाव देखा गया है, क्योंकि लगातार जो है एक मार्च से एलपीजी, सीएनजी और पीएनजी के जो दाम हैं उनमें भी हम देखते हैं, क्योंकि पहली तारीख को जितनी भी जो कंपनीज़ हैं, ऑयल कंपनीज़ हैं, वो निर्धारित करती हैं तेल की कीमतें। हालांकि ये कहा जा रहा है कि घरेलू गैस सिलेंडर की कीमतों में कोई बदलाव नहीं देखा जा सकता है। कमर्शियल सिलेंडर्स की कीमतों में भी वैसे कोई बदलाव देखा नहीं गया है, लेकिन हमने अक्सर देखा है कि कमर्शियल गैस सिलेंडर्स की कीमतें बढ़ती हैं। हालांकि अभी तक ऐसी कोई इंफॉर्मेशन नहीं है। ये भी कहा जा रहा है कि शायद राहत मिले। ये इसलिए भी कहा जा रहा है क्योंकि पिछले कुछ दिनों में हमने देखा है कि महंगाई दर किस तरीके से थोड़ा बढ़ा है, चीज़ें थोड़ी महंगी हुई हैं और यही वजह है कि अब ये कयास लगाए जा रहे हैं शायद एलपीजी, पीएनजी या सीएनजी के दामों में बदलाव हो सकता है। हालांकि अभी तक ऐसा नहीं हुआ है। इसके अलावा क्रेडिट कार्ड की हम बात करें तो एसबीआई ने अपने क्रेडिट कार्ड के नियमों में कुछ बदलाव किया है। मिनिमम पे बिल जो है उसके नियमों में जो है एसबीआई की तरफ से, जो सबसे बड़ा सरकारी बैंक है, उनकी तरफ से ये नियम जो हैं थोड़े से इनमें चेंजेस देखे जा सकते हैं और पंद्रह मार्च से ये जो नए नियम हैं वो लागू हो सकते हैं। एसबीआई की तरफ से एक ईमेल भी जनरेट की गई है, जो भी इंफॉर्मेशन है, जो भी बदलाव देखे गए हैं वो इंफॉर्मेशन जो है वो अपने ग्राहकों को, अपने कस्टमर्स को एसबीआई की तरफ से दे दी गई है। तो ये पाँच से छः ऐसे बड़े बदलाव है जिनका सरोकार सीधे आपसे है और आपकी जेब पर इसका असर हो सकता है और ये नियम आपको जानने बेहद ज़रूरी।